हलो वोस्तो एक और नहीं वीडियो में आप सब का स्वागत है उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे आज मैं आया हूँ हसन हैदराबादी गोड़ फार्म पर माशाल्ला हमेशा की तरह हसन बही के पास काफी quantity में यहां पर जानवर एविलेबल है चाहे नासी में हो अबलख में हो बकरे में हो बकरी में हो इस बकरे को तक काफी लोग जानते है बाल दाल लाइन का extreme punch face का ये बकरा है भाई का पुराना बकरा है यहाँ पर इंतहाई खूपसूरत बक्री देख सकते हैं आप काले में हैं, फेस्पे वाइट पैच है यहाँ पर भी कुछ और बक्रियां है गुलाभी के शौकीन के लिए गुलाभी बक्री भी भाई के पास हमेशा एवलबू होते है बक्रे हो, बक्रियां हो लाबी में भी काफी भहतरीन कलेक्षिन construction डखते हैं हसन भई और जानवर आगे दिखाते हुए अफलख कलर में हैं नासी में हैं और इनकी कान क्वालिटी देखिए हसन भई के फाम की मैं हमेशा की तरह जो बताता हूं कान कौलेटी जानवरों में काफी बहतरीन होती है एक और इंतहाई बहतरीन यहाँ पर एक्स्ट्रीम पंच फेस में बकरा है खुला साफकान है फ्रेम स्ट्रीक्चर में देख सकते हैं काफी बड़ा है अच्छी ब्लेड लाइन का बकरा है ये भी आगे बढ़ते हुए कुछ और जानवर दिखा रहा हूँ यहाँ पर नासी में बकरा आ रहा है खुला साफकान है इसका भी जो गुलाबी के शौकीन है उनके लिए यहाँ पर बच्चे बड़ी बकरी भी है काफी अच्छा गुलाबी का भी कलेक्शन है अबलख में है नासी में कलेक्शन है यहाँ पर एक और इंतहाई गरम बकरा के पास अबलख कलर में आ रहा है यह भी खुले साफकान में है पंचेरे में है और काफी गरम है काफी गरम बकरा दोते हैं आज की इस वीडियो का मकसद हसन भाई के फार्म का ओवर्यू देना है तो आप में से जिस किसी भाई को जो भी जानवर पसंद आता है इसक्रीन शॉट लेके हसन भाई से कॉंट्टेक्ट कर सकते हैं टाइटल में भाई का नंबर आपको मिल जाएगा देख सकते हैं एक और हुपसुरत बकरी है पत्ता खुला साफ कान है maximum white color में है 95-98% white color में है फेस पे अलके से पैचस आ गए है कान क्वालिटी यहां पर एक और बगरी धिख कोसिश है तो यह कुछ जानवर है जो अच्की इस वीडियो में मैं निप div दिखने के कोशिशना में कैं अब्लब मैं फो मैं बड़े है ओसे है मेल आपका जानवर आपको यहां से मिल जाएगा आज की इस वीडियो को यहें पर खत्म करते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई दो स्घक्ति ओनाओ डर आपको यहें आपको यहें हैं मिल जाएगा रटाया आपको यहें। झाल झाल